नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका एक बार फिर से आपके अपने परिवार New Ideas YT में आज से हम M3R5 जो की O-Level का थर्ड पेपर है पेपर का नाम है Programming and Problem Solving Through Python Language इसकी क्लास स्टार्ट कर रहे हैं, इसका बैच सुरू कर रहे हैं इसमें आपको Python की Complete तयारी, जहाए वो MCQ portion हो या फिर Practical portion हो, उसकी Complete जो Video Lectures है, PDF Notes है MCQs PDF है, Viva PDF है, Practical Question Answer की PDF है, Videos है यह सारा Content आप लोगों को इस बैच में प्रवाइड कराया जाएगा Basically, सबसे पहले आपको पता होना चाहिए, जो Python Language है, इसका syllabus क्या है वने आप लोगों को Python Language का Separate syllabus examjila.com इस website पे प्रवाइड कर दिया है जहां से आप लोग PDF डाउनलोड कर सकते हैं इस syllabus की Basically, इस बैच में जो भी content आपको मिलने वाला है, वो new pattern के अनुसार आपको मिलेगा ताकि आप अच्छा score कर पाएं अपने आने वाले exam में ताथ ही ये class थोड़ी सी छोटी होने वाली है, क्योंकि मुझे लगता है कि इस class में कुछ wise का issue हो सकता है तो मैं इस problem को fix करने के बाद, next class में एक लंबी class ढूंगा So, let's start So, basically, जो ये python language है, इसके बारे में हम जो basic जानकारी है, वो आपके साथ में साजा करेंगे तो सबसे पहले जान लेते हैं कि python language है क्या तो python एक general purpose, interpreted, object oriented, embedded, high level programming language है तो जो सबसे main term है, पहला तो high level, दूसरा है programming language ये दोनों term आपके तभी आप python के बारे में जो जानकारी है, उसको explore कर पाओगे तो आईए देखते हैं कि ये high level और programming language क्या होता है जैसा कि आपको पता है, computer से किसी भी निर्देश का पालन करवान के लिए programming language का प्रियोग किया जाता है programming language के माद़न से ही user computer में आवस्यक instruction देता है इसके आधार computer हमें output देता है तो कहने का मतलब ये है कि जो computer काम करता है उसके पीछे क्या निर्देश दिये गए हैं ये instruction user के द्वारा उसमें feed किये जाते हैं और ये instruction किसी न किसी programming language का use करके दिखे जाते हैं वो आपकी C language, C++, C Sharp, Python, Java या कोई other language हो सकती तो कहने का मतलब ये है कि जो programming language है ये एक computer language है जिसकी help से जो programmer होता है वो software create करता है या फिर आप इसे अधार भी बोल सकते हो जो programmer होता है अब बात ये आती है कि programmer क्या होता है तो वो बंदा जो programming कर रहा होता है code लिख रहा होता है उसको हम बोलते हैं programmer जो programmer होता है तो जिस programming language का use करके code लिखता है और उस code को particular जो translators होते हैं उसके द्वारा machine code में या फिर native code में change किया जा सकता है और बाद में उसे execute भी किया सकता है तो ऐसी language को आप बोल सकते हैं programming language और उन्ही में से एक है पाइटिंग जैसा कि आपको पता ही होगा जो computer होता है वो machine language को समझता है और machine language को ही हम लोग low level language या फिर binary language की कहते हैं और इसमें सिर्फ और सिर्फ जो नंबर्स हैं जीरो और वन उन्हीं को यहां पर consider किया जाता है यानि कि जो machine भासा है इसमें जो instructions होते हैं निर्देश होते हैं वो जीरो और वन की form में होते हैं जीरो का मतलब होता है और और वन का मतलब होता है on तो कहने का मतलब यह है कि अगर आपको computer से कोई भी काम कराना है उसके लिए आपको जो निर्देश देने हैं इस्टक्शन देने हैं वो जीरो और वन की form में ही देने होंगे जो की काफी tough हो जाता है difficult हो जाता है एक user के लिए क्योंकि अगर आपको कोई निर्देश जीरो और वन की form में देना है यह काफी ज़्यादा complicated हो जाता है तो user क्या करता है विभिन प्रकार की programming language है उनका use करके instruction लिखता है तिन उस instruction को जो की high level language में लिखे गए है अब यह high level language क्या होता है इसको भी मैं कुछ second के बाद में आपके साथ में share करूँगा बट आप यह समझ लीजिए की high level language कोई एक ऐसी चीज होती है जो की लिखने के लिए हम लोग English के जो words हैं, characters हैं, symbols हैं उनका use करते हैं, तो user क्या करता है, एक आसान भासा में, high level language में English word, symbols का use करके code लिखता है, जो की particular जो programming language है उसके syntax को, उसके concept को follow करते हुए दिखा जाता है अब चुकि जो instruction, language की help से, user ने लिखे थे, programmer ने लिखे थे, वो तो high level language में है बट जो computer है, वो machine language को समझता है, that is 0 or 1 तो क्या करना होगा, high level language में लिखे गए code को, हमें machine code में convert करना होगा low level language में convert करना होगा, ताकि computer उन instruction को समझ सके और execute करके हमें, जो output चाहिए था, उस instructions के corresponding, वो हमें मिल सके अगला आता है, assembly language, तो जो assembly language है, इसे हम लोग second generation की language भी कहते हैं, या फिर आप इसे middle level language भी बोल सकते हो assembly language, machine level language से अधिक एवं प्रभाव साली होती है, जो कि विसेश प्रकार के code का प्रियोग करती है, हुआ क्या, सुरुवात में जब computer बनाया गया, उसमें जो instructions हैं, वो 0 और 1 की form में ही दिये जा रहे थे, जो कि काफी जादा complicated था, difficult था programmer के लिए, तो उसको और easy बनाने के लिए बनाई गई assembly language, जहाँ पे जो programmer था, वो कुछ basic code, जो कि उसका syntax था, उसको follow करके लिख रहा था, जो कि machine language से थोड़ा सा easy था, दिन हुआ क्या? अब चुकि जो ये code था, वो एक assembly language में लिखा गया code था, तो इसे भी machine code में convert करना पड़ेगा, तभी computer समझ पाएगा इस problem को solve करने के लिए बनाया गया translator, जिसका नाम रखा गया assembler, क्योंकि assembler, assembly language में लिखे गए code को machine language में convert कर था, अब जो ये assembly language थी, ये भी इतनी easy या फिर comfortable नहीं थी, तब बनाई गई क्या high level language, जो high level language है, जो एक modern programming language है, जो कि machine और assembly language से ज़्यादा effective है, प्रभाव साली है, क्योंकि इसमें जो भास यूज होती है, वो आम तावर पर जो मनुस्यकी language है, वो होती है, इसमें कोई भी programmer आसानी से coding कर सकता है, उसको समझ सकता है, और use कर सकता है, अब चूकि जो ये language है, इसको पढ़ना आसान है, इसको समझना आसान है, तो इस case में जो गलतियां हैं, mistakes हैं, उनके भी होने की संभावना कम रहेगी, इसे लिए हम लोग इसे high level language कहते हैं, क्योंकि इसमें जो code लिखा गया होता है, वो English के word, character, चिन, जिसको बोलते हैं, symbol इनका यूज करके लिखा जाता है, ना कि 0101 की form में, और high level language को machine code में बदलने के लिए, translate करने के लिए हम interpreter या फिर compiler, जिनको हम लोग महबत से translator कहते हैं, इनका यूज किया जाता है, example देता हूँ, one minute, नहीं मैं प्रिपन करता हूँ, print, इब्रेस, पान लिजे, आपने कोई code लिखा, कुछ निर्देश आपने लिखे, जो की किसमे हैं, वो है, high level language में, या कि HLL, high level language में, अब ये computer है, क्या है, ये है computer, इस computer से इन instructions को, जो की हमने इस file में लिखे हैं, जो की high level language में है, उसे computer से perform करवाना है, run करवाना है, तो हमें क्या करना होगा, इस high level language में लिखे गए code को, computer की भासा, and that is machine language, इसमें हमें convert करना होगा, और इसमें convert करने के लिए, हम लोग यहाँ पर translator का use करेंगे, translator क्या करेगा, high level language में लिखे गए code को, machine code, यानि की 0101 की form में convert कर देगा, और computer के जो internal parts होते हैं, जो की responsible होते हैं, run करने के लिए, उस file को execute कर देंगे, और आपको desire output मिल जायेगे, तो मुझे आसा है कि आपको programming language, high level language के बारे में जानकारी हो गई होगी, आते हैं topic के उपर, topic था कि python एक general purpose, interpreted, object oriented, embedded, high level programming language है, तो ये दो टर्म मैं आप साथ में explain कर चुका हूँ, अब बारी है, इसके अगले terms के बारे में जानने की, अगर आपने वीडियो को like नहीं किया है, तो वीडियो को like कर दीजिए, और चैनल को subscribe कर लिजिए, अगर आपको python का paid batch, join करना है, तो आप whatsapp number 760-741-8817, इस number पे contact कर सकते हैं, या फिर आप लोगों को यहाँ पर एक website दी गई है, examjilla.com, यहाँ पर जाकर भी आप यहाँ पर जो course के बारे में हैं, जानकारी प्राप्त कर सकते हो, जो सबसे पहला टर्म है, वो है general purpose, इसका मतलब क्या है, इसका मतलब यह है, कि जो python language है, इसकी help से आप different type के software create कर सकते हो, ऐसा कोई जरूरी नहीं है, कि आप इसमें एक ही प्रकार के, like desktop या फिर web development में, यानि कि यहाँ पर कोई particular एक area नहीं है, एक particular sector नहीं कि आप इसमें इसी प्रकार के software develop कर सकते हो, आप इसमें किसी प्रकार का software develop कर सकते हो, इसी वज़े से हम लोग इसको general purpose language कहते हैं, अगला आता है interpreted, इसका मतलब क्या है, इसका मतलब यह है कि जिस प्रकार से आप c language के code को compiler के द्वारा compile कर रहे थे, उसी प्रकार से यहाँ पर जो python का code है, इससे आपको interpreter के द्वारा interpretate कराना होगा, यानि कि यहाँ पर जो high level language का code रहेगा, उसे machine code में convert करने के लिए interpreter की requirement होगी, और interpreter क्या है, तो यह एक translator है, जो कि high level language में लिखे गए code को, machine language में convert करेगा, अगला टर्म आता है object oriented, इसका मतलब क्या है, इसका मतलब यह है, कि जो python है, कहने का मतलब यह है, कि जो भी programming language होती है, जाहे वो c हो, c++ हो, java हो, c sharp हो, php हो, या कोई other language है, वो कोई न कोई programming concept को follow करती ही है, तो उसी प्रकार से जो python है, यह object oriented style, यह आप बोल सकते हैं, object oriented concept को follow करती है, जिसे हम लोग salt में oops concept कहते हैं, तो अगर आप से कोई कहे, कि python language किस concept को follow करती है, तो answer आएगा, oops के concept को follow करती है, object oriented concept को follow करती है, ध्यान दीजेगा, जो python है, यह purely object oriented programming language नहीं है, इसका मतलब क्या है, इसका मतलब यह है कि जो python language है, यह oops के concept को follow तो करती ही है, साथ में procedural oriented concept को भी follow करती है, अब यह object oriented क्या होता है, procedural oriented क्या होता है, यह मैं आपको आने वाली classes में explain करूँगा, क्योंकि मैं नहीं चाहता कि आपको ज़्यादा deep में knowledge इसी वीडियो में provide कर दूँँ, ताकि आप अंदर जो confusion है, वो और बढ़ सके, तो पहली class में आप जितना follow कर सकते हैं, वही मैं आपको इस class में दूँगा, अगला आता है embedded, तो embedded को हम लोग यहाँ पर समझेंगे, तिन मैंने आपको बाकी की टर्म समझा दिये, पाइथन एक general purpose, interpreted, object oriented, embedded, high level programming language है, अब बात यह आती है कि जो पाइथन language है, किसके द्वारा और कब develop किया गया, तो पाइथन को नीदर लेंड के एक निवासी थे, जिनका नाम था गीडो वैन रौसम, इनके द्वारा 1989 में पाइथन language को develop किया गया, और 1991 में पहला release publicly available कराया गया, वहें जो पाइथन का second version है, वो 2000 में release किया गया, वहें पाइथन 3.0 2008 में release किया गया, और present time में हम लोग पाइथन 3 version पे ही काम करते हैं, अब अत्र में ये आता है कि जो पाइथन language है, इसका नाम पाइथन ही क्यों रखा गया, तो उस time पे, जब इस language को develop किया जा रहा था, उस time पे एक comedy TV show आ रहा था, जिसका नाम था, Monty Python Fly Circus, तो इसी सोक का जो नाम था, इनसे इंस्पार होके, गीडियो वैन रौसम ने इसका नाम पाइथन रख था, ठीक है, तो पाइथन programming की जो फाइल होती है, उसे हम लोग .py इस फाइल extension के साथ में सेव करते हैं, जिस प्रकार से आप लोग HTML फाइल को .htm या फिर .htl फाइल extension के साथ में सेव करते हैं, उसी प्रकार से हम लोग पाइथन की जो फाइल होती है, उसे .py इस extension के साथ में सेव करते हैं, अब बात यह आती है कि जो पाइथन language हैं, इसके क्या features हैं, तो सबसे पहला feature कि जो पाइथन language है, इसका code काफी easy होता है, मैं आपको ये term लाता हूँ practically, बिसकली अगर आपको पाइथन के साथ में काम करना है, सबसे पहले आपके computer में Python install करना कमबल सरी है, तो मैं क्या करूँँगा, सबसे पहले अपने computer में Python को install करूँगा, और Python को install करने के लिए, सबसे पहले आपको browser को open करना है, और यहाँ पर type करना है Python download, सर्च करने के बाद आपके सामने इस type से कुछ website दिखाई देंगी, तो आपको पहली website www.pythonorg. ठीक है, इस website को open करना, तो हमने इस पर क्लिक कर दिया, ठीक है, इस पर क्लिक करने के बाद आपके सामने इस type से interface आएगा, तो present time में Python का सबसे latest version है, वो यहाँ पर so हो रहा है, और वो है Python 3.10.4, अगर आप Windows 10 यूज़ करते हैं, तो जो ये latest version है, ये आपके computer को support करेगा, अगर आप Windows 7 का यूज़ करते हैं, तो आप latest version कताई यूज़ ना करें, आपको क्या करना है, अगर आपका Windows 10 है, तो simply आपको इसी link पे क्लिक कर देना है, और जो ये Python का Python है, ये download होना शुरू हो जाएगी, और यहाँ पर download भी, तो simply मैं इसको open करूंगा, बट बात ये आती है, कि अगर मैं Windows 7 यूज़ करता हूँ, तो मुझे कौन सा version इंस्टॉल करना चाहिए, तो simply आपको इस Windows वाले icon पे क्लिक करना है, मैंने यहाँ पर इस link पे क्लिक कर दिया है, और आपको यहाँ पर 3.5 के something, जो versions हैं, उसको आप download और install कर सकते हो, तो आप यहाँ पर 3.8 है, 3.9 है, 3.5 आपको मिल जाएगा, आप उसको install कर लीजे, वो आपके system में support करेगा, तो one minute मैं आपको दिखा देता हूँ, ताकि आपको बाद में दिक्कत ना हो, तो आप 3.6 भी use कर सकते हो, तो एक बात और, कि अगर आप Windows 7 का use करते हैं, तो आपके system में service pack 1 install होना चाहिए, तभी Python वर्क कर पाएगी, प्रॉपर तरीके से install हो पाएगी, तो Windows 7 के लिए आपको 3.5 के something, आजपास के जो version है, उसको install करना है, साथी service pack 1 install होना चाहिए, विंडो 10 के लिए service pack 1 की कोई requirement नहीं है, आप latest version और से use कर सकते हो, तो अगर आपका computer 32 bit का है, तो आपको simply इन में से किसी एक link पे क्लिक करना है, ठीक है, अगर 64 bit का है, तो जो starting की ये links हैं, ये 64 bit के लिए हैं, और ये 32 bit के लिए हैं, तो आप इन में से किसी भी एक file को download और install कर सकते हो, तो मेरे computer में download हो गया था, तो मैं यहाँ पर उस file को install कर लेता हूँ, open file, मैंने click कर दिया है, तो आपको यहाँ पर install now, इस पे click करना है, इस पे click करने के बाद आप yes पे click कर दीजिए, जिस पे click करने के बाद जो python है, यह install होना शुरू हो जाए, तो मुझे यहाँ पर थोड़ा सा wait करना है, तब तक कि मैं आप से कुछ question put up कर देता हूँ, कि आपके exam के लिए important रहेंगे, तो सबसे पहले तो आपको comment करना है, कि python language को किसके द्वारा develop किया गया है, नमबर दो, python का सबसे जो latest version है, वो कौन सा है, python 1, python 2, या फिर python 3, तो मेरे computer में python successfully setup हो चुकी है, install हो चुकी है, तो मैं इसको यहाँ से close कर दूँगा, अब बात यह आती है कि कैसे confirm हो पायेगा, कि python system में install हुई है, या फिर नहीं, तो simply आपको search वारा आना है, और type करना है python, अगर python install हो जाएगी, तो आपको यहाँ पर so होगा, python की जो idly है, वो आपको so हो जाएगी, तो हमने simply यहाँ पर python पे click कर दिया, और आप देखेंगे, जो python का prompt है, वो open हो चुका है, अगर मैं इसको check करना चाहूं, तो मैं यहाँ पर लिखूंगा, for example, 5 plus 10, मैंने enter किया, तो यहाँ पर लिख क्या चुका है, 15, यानि कि यह proper तरीके से work कर दा है, तो आपको समझ में आ गया होगा, कि python को कैसे install करना है, अब बात यह आती है, कि जो टर्म है features में easy to code, इसका मतलब क्या है, इसका मतलब बिल्कुल simple सा है, मैं आपको दिखाते हैं करके, तो हमने यहाँ पर python को open कर लिया है, python कर जी, और मैं यहाँ पर जो idly है, इसको open कर लेता हूँ, जो python की idly है, वो open हो चुकी है, और मैं जो basic बोल सकते हैं, settings हैं, वो कर देता हूँ, like मैं यहाँ पर जो size है, उसको थोड़ा सा increase कर देता हूँ, कर देता हूँ 29, उसको हमने apply कर दिया, और ok कर दिया, I hope की आपको proper तरीके से दिखाई देता, मान लीजे हमें सबसे जो पहला और basic प्रोगाम होता है, वो होता है कि आप किसी भी language की help से hello word प्रिंट करते हैं, तो आप कैसे करेंगे, तो हमने आप लिखा print, जान दीजे, जो python language है, यह case sensitive है, इसका मतलब यह है कि आपको जब भी आप variable create करोगे, या फिर function के नाम लिखोगे, तो अगर वो small letter में है, तो आपको small letter में ही लिखना है, अगर capital letter में है, तो आपको capital letter में ही लिखना है, हमने आप लिखा print, और bracket के अंदर हमने यहाँ पर लिख दिया है, hello world, और enter की hit किया, तो यहाँ पर लिख किया आ चुका है, hello world, तो अगर आपने successfully अपने computer में hello world print कर दिया है, तो आप अपने आपको धन्यवाद दिजिये, और आप सुचिए कि आपने python की help से पहला program print कर दिया है, successfully execute कर दिया है, तो आपने देखा कि यहाँ पर जो python language का code है, वो बहुत ही easy है, other language की comparison में, और आपको यहाँ पर code भी कम लिखना पड़ा, वहीं अगर आपको c language की help से या फिर java की help से hello world print करना होता, आपको यहाँ पर कम से कम तार से 5 line लिखनी होती, उसके बाद यह output आपको मिलता, बट python language में आपने सिर्फ और सिर्फ यह instruction लिखा और आपको मिल गया hello world, सर मुझे अपना नाम print करना है, तो कैसे print कर सकते हैं, तो मैं इसको यहाँ से कर लेता हूँ, copy, copy करने के बाद इसको हमने यहाँ पर paste कर दिया है, और जो भी आपको लिखना है, वो आप यहाँ पर dual codes के अंदर लिख सकते हो, तो मैं नहाँ पर अपना नाम print कर दिया है, सत्यम साहू, और मैंने enter की hit किया, तो यहाँ पर लिख क्या चुका है, सत्यम साहू, तो यहाँ पर जो coding करना काफी easy है, अगला term आता है open source and free, इसका मतलब क्या है, इसका मतलब यह है कि जो python language का code है, यह open source available है, इसको कोई भी dpl license के through download कर सकता है, उसको edit कर सकता है, आपने देखा कि हमने python बिल्कुल free of cost download की, मुझे एक भी रुपय का payment नहीं करना पड़ा, यह open source है और free है, अगला feature आता है extensible, इसका मतलब क्या है, इसका मतलब यह है कि जो python language है, मान लीजिए हमने यहाँ पर python language में कोई code लिखा, अगर मैं चाहूं तो उस python code में other language, like c, c++, java, csarp, यानि कि other programming language का code भी उसी file में use कर सकते हो, तो python extensible है, अगला है embedable, मतलब यह है कि अगर आप non python code लिख रहे थे, मान लीजिए आपने कोई c language की help से, या मान लीजिए आपने java की help से, एक project create किया, उस project में आपने सिर्फ और सिर्फ java language को use किया है, बट आप python का कुछ code भी उसी file में use करना चाहते हो, तो आप ऐसा कर सकते हो, तो इसको बोलते हैं embedable, यानि कि non python code में आप python code को embed कर सकते हो, next आता है pi, यानि कि platform independent, जिसका मतलब यह है, जो python की file होती है, python का code होता है, वो platform independent होता है, और platform independent से मतलब यह है, कि मान लीजिए आपने windows operating system पे, windows platform पे python का code लिखा, तो आप उसे other, किसी भी platform, like ubuntu, linux, unix, किसी भी platform पे execute करवा सकते हो, run करवा सकते हो, proper तरीके से work करेगा, तो python क्या है, platform independent है, python language, GUI, यानि कि graphical user interface को भी support करता है, यानि कि इसकी help से आप, graphical user interface type का, भी code लिख सकते हो, as the suvitha आपको python में मिलती है, अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है, तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, आप इस class को कहां से देख रहे हैं, आप हमें उस location के बारे में भी, बता सकते हो कि सर मैं UP से हूँ, मैं कानपुर से हूँ, मैं विष्ट बंगॉल से हूँ, पंजाब से हूँ, तो आप हमें बता सकते हो कि आप इस वीडियो को कहां से देख रहे हो, comment box के थुरू, अगला टर्म आता है object oriented, तो ये object oriented approach को support करता है, ये high level language है, ये highly portable है, और ये dynamic typed language है, इसका मालब ये है कि जब भी आप लोग python language में किसी भी प्रकार का variable create करते हो, तो आपको ये बताने की आवसकता नहीं है, कि जो आपने variable create किया है, वो किस प्रकार की value को, किस प्रकार के man को hold करेगा, contain करेगा, अब ये variable क्या होता है, इसके बारे में हम लोग अगले session में चर्चा करेंगे, तो मुझे आसा है कि आपको ये session पसंद आया होगा, अगर आप लोग इस complete series को PDF notes के साथ में join करना चाहते हो, तो आप इस series को join कर सकते हो, जो PDF का demo है, वो मैं आपको अगली class में दिखा दूँगा, या फिर आप WhatsApp नंबर पर message करके भी Python PDF का जो demo है, उसको प्राप्त कर सकते हो, तो guys, मिलते हैं next class में तब तक के लिए जैहिंद, Thank you friends.